नमस्कार जी, आज वीडियो में 2024 नवंबर महीने में विवाह के शुभ मुहूर्त कौन से रहने वाले हैं वीडियो में जानेंगे। सभी जानकारी पंचांग में से निकाली गई है जो कि पूर्ण रूप से विश्वसनीय है। अपनी सुख सुविधा अनुसार कोई भी एक तिथि चुनकर आप सभी अपने लिए विवाह का दिन सुनियोजित करें। आपके जीवन में खूब सारी खुशियाँ आए, यही प्रार्थना करते हुए आरंभ करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहला जो शुभ मुहूर्त होने वाला है वह है 12 नवंबर 2024, दिन मंगलवार का अच्छा दिन है। इस तिथि को आप अपने लिए विवाह का शुभ मुहूर्त देख सकते हैं। इस दिन उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र हो रहा है और तिथि द्वादशी की रहेगी जो कि बहुत अच्छी है। आप अपने लिए विवाह के लिए शुभ दिन चुन सकते हैं। साथ ही आप सभी अगर कुंडली मिलान करवाना चाहते हैं या अपने लिए अपनी जो है विशेष सुविधा अनुसार कोई जानकारी लेना चाहते हैं, तिथि निकलवाना चाहते हैं या अपने भाग्य उदय को लेकर जानकारी, मुहूर्त इत्यादि की जानकारी लेना चाहते हैं तो मुझसे ब्राह्मण दक्षिणा देकर आप बात कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर मैंने स्क्रीन पर दिया हुआ है। दूसरा जो शुभ मुहूर्त निकलने जा रहा है वह तेरह नवंबर 2024 का है। दिन अच्छा है, गुरुवार बुधवार का दिन है और इस दिन रेवती नक्षत्र हो रहा है और त्रयोदशी तिथि सुंदर स्वरूप में विराजमान है, तो आप सभी इस तिथि को भी विवाह रचा सकते हैं। साथ ही नवंबर 16 तारीख को 16 नवंबर 2024 दिन शनिवार है और बहुत अच्छा शुभ दिन है। रोहिणी नक्षत्र है, द्वितीय तिथि है, तो इस दिन भी आप अपने लिए विवाह के लिए चुन सकते हैं। श्रेष्ठ दिनों में इसे जाना जाएगा। 16 नवंबर के बाद रविवार का दिन 17 नवंबर का है, बहुत श्रेष्ठ दिन है। इस दिन भी आप विवाह कर सकते हैं, बहुत अच्छा शुभ संयोग हो रहा है। रोहिणी और मृगशिरा नक्षत्र हो रहा है, तिथि द्वितीया और तृतीया है जो कि अपने आप में बहुत विशेष जानी जाती है। इसके बाद जो तिथि निकल कर आ रही है नवंबर में विवाह की, वह 18 नवंबर 2024 दिन सोमवार का है। इस दिन भी आप अपने लिए विवाह के लिए चुन सकते हैं। यह भी बहुत श्रेष्ठ तिथि के स्वरूप में जानी जाती है। हालांकि इसमें शुभ मुहूर्त इत्यादि देखने की ज़्यादा कोई विशेष आवश्यकता नहीं है। आपने देखा होगा जब बारात का आगमन हो जाता है उसी के अनुसार हमारे क्षेत्र में तो विवाह कर लिया जाता है। आप अपने क्षेत्र के अनुसार देख लीजिएगा। मैंने हालांकि शुभ मुहूर्त स्क्रीन पर दिया हुआ है, अगर संभव हो तो इसी शुभ मुहूर्त में विवाह करें, नहीं तो जो तिथि बताई जा रही है उसमें आप कभी भी विवाह रचा सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। देखिए जी, आजकल जमाना और समय अनुसार बदलाव होते हैं। जब बारात आती है, भोजन इत्यादि का प्रबंध होता है, उसी के अनुसार विवाह हो जाता है। तो दूर दराज की बारातें आती हैं तो देर सवेर जाने से अच्छा है उस दिन को अच्छा समझा जाए और भगवान जी का स्मरण कर कर विवाह कर लिया जाए। तो इस दिन मृगशिरा नक्षत्र और तृतीया तिथि हो रही है। इसके बाद जो शुभ तिथि निकल कर आ रही है वह है 22 नवंबर 2024 दिन शुक्रवार और इस दिन मघा नक्षत्र है और अष्टमी का पावन पवित्र दिन है, तो इस दिन भी आप विवाह कर सकते हैं। साथ ही नवंबर में विवाह का जो अगला मुहूर्त निकल कर आ रहा है वह 23 नवंबर 2024 दिन शनिवार का है और नक्षत्र जो है मघा नक्षत्र है, यह भी अष्टमी की तिथि हो रही है। इस दिन भी अर्थात अष्टमी तिथि व्याप्त है, तो यह भी बहुत अच्छा दिन है। इसके बाद नवंबर विवाह शुभ मुहूर्त 2024 में 25 नवंबर 2024 का दिन भी विवाह के लिए अच्छा है। महादेव और माता रानी का दिन है, सोमवार का बहुत श्रेष्ठ दिन है। नक्षत्र हस्त नक्षत्र, तिथि एकादशी रहेगी जो कि श्रेष्ठ तिथियों में से एक जानी जाती है। इसके बाद 26 नवंबर 2024 दिन मंगलवार का है, यह भी बहुत श्रेष्ठ दिन हो रहा है। इस दिन भी हस्त नक्षत्र है और एकादशी तिथि है जो कि अपने आप में बहुत श्रेष्ठ जानी जाती है। इसके बाद 28 नवंबर 2024 दिन गुरुवार का है, स्वाति नक्षत्र रहेगा और त्रयोदशी तिथि बहुत अच्छी जानी जाती है विवाह और शुभ काम के लिए। इसके बाद उनतालीस अर्थात उनतीस, माफ़ करें मुझे, 29 नवंबर 2024 दिन शुक्रवार, मुहूर्त का समय मैंने स्क्रीन पर दिया है। स्वाति नक्षत्र है और त्रयोदशी तिथि है, तो 29 नवंबर को भी आप विवाह चुन सकते हैं अपने लिए। साथ के साथ अंत में जो है 12 नवंबर 2024 दिन मंगलवार का हो रहा है, यह दिन भी बहुत अच्छा हो रहा है विवाह के लिए। और इस दिन भी उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र है और द्वादशी तिथि का सुंदर संयोग है। इस तरह से यह जानकारी थी। वीडियो उपयोगी रही हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में हर हर महादेव लिखना ना भूलें। पर्सनल राय और जानकारी के लिए आप कमेंट्स में मेरा नंबर पिन है उस पर बात कर सकते हैं। ब्राह्मण दक्षिणा देकर आपके भावी जीवन की उज्जवल जो है शुभकामनाओं के साथ अभी के लिए इतना ही। हर हर महादेव।